और वहीं राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ विधानसभा क्षेत्र में अनुसूचित जाति विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष और डोंगरगढ़ विधायक भुवनेश्वर बघेल के द्वारा महिला स्व सहायता समूह को रोजगार से जोड़ने के उद्देश्य से लगातार सकारात्मक प्रयास देखने को मिल रहा है। इसी क्रम में आज डोंगरगढ़ रेलवे स्टेशन में एक स्टेशन एक उत्पादन के तर्ज पर ग्राम चैतू खपरी की समृद्धि महिला स्व सहायता समूह की महिलाओं के द्वारा निर्मित उत्पादों को विक्रय के लिए एक आउटलेट डोंगरगढ़ रेलवे स्टेशन के बाहर परिसर में उपलब्ध कराया गया, जिसका उद्घाटन आज विधिवत पूजा अर्चना कर डोंगरगढ़ विधायक भुवनेश्वर बघेल के द्वारा किया गया। तो वहीं उद्घाटन कार्यक्रम में पहुंचे अनुसूचित जाति विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष और डोंगरगढ़ विधायक भुवनेश्वर बघेल ने कहा कि डोंगरगढ़ विधानसभा क्षेत्र के ग्राम चैतू खपरी की महिला स्व सहायता समूह को आज एक स्टेशन एक उत्पाद के तर्ज पर डोंगरगढ़ रेलवे स्टेशन के बाहर एक आउटलेट उपलब्ध कराया गया है, जिससे कि ग्रामीण क्षेत्र में महिला स्व सहायता समूह के द्वारा निर्मित उत्पादकों को शहर में विक्रय करने के लिए स्थान मिल सके।
वैसे तो हम लोग पूरे विधानसभा में प्रयास कर रहे हैं कि महिलाओं का आर्थिक स्थिति कैसे मजबूत हो। ये हमारी चैतू खपरी की बहनें हैं, महिला बहनें, ग्रामीण महिला बहनें हैं, जिनको आज यहाँ पर शहर में एक रोज़गार करने का वन स्टेशन वन उत्पाद के ये कार्यक्रम के तहत इनको यहाँ पर एक अवसर मिला कि वो अपने उत्पाद को लेकर शहरों में भी आ सके और जो अपनी घरेलू उपयोग की जो सामग्री है उसको यहाँ पर विक्रय करने का काम करेंगे।
तो वहीं नेशनल हेराल्ड मामले में विधायक भुवनेश्वर बघेल ने बताया कि भाजपा पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा, भाजपा द्वारा कांग्रेस को कमजोर करने की साजिश की जा रही है, जिसके तहत ईडी के सामने पिछले 3 दिनों से गांधी परिवार को पेश होना पड़ रहा है। आगे उन्होंने भाजपा पर तंज कसते हुए कहा कि हम उस परिवार से हैं जिन्होंने आज़ादी में अंग्रेजों से लड़ा है, तो इनसे क्या डरना।
ईडी के सामने से पेश होने से कोई नहीं बन रहा है। नेशनल हेराल्ड के बारे में आप सब लोग जानते हैं, बहुत पुरानी एक पेपर हुआ करती थी, हमारी कांग्रेस पार्टी के द्वारा निकाली गई पेपर थी, और जिसमें उसके मामले में 2-3 बार ईडी ने हमारे राष्ट्रीय नेता आदरणीय राहुल गांधी जी को बुलाया है और लगातार 3 दिन तक पता नहीं ईडी क्या पूछ रही है। आज भी ये तीसरा दिन है कि आज राहुल गांधी को बुला के परेशान करने की बात कर रही है। और हम लोग उस परिवार के कार्यकर्ता हैं जिन्होंने अंग्रेज़ों से लड़ाई लड़ी है, तो इन चोरों से हम लोग को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे नेता रोज़ जा रहे हैं और ईडी वालों को यही पता नहीं है कि उनको पूछें क्या। राहुल जी खुद ही बता रहे हैं कि ये ऐसा ऐसा हुआ था। और जो राहुल जी ने आज अपने हलफनामा में ये भी बताया कि उनको ऊपर कितने कितने पैसे के कर्ज हैं, ये भी उन्होंने शो किया है। जो आदमी कर्ज में डूबा हो वो ईडी का कैसा घोटाला कर सकता है। ये देश को पूरे बदनाम करने की साजिश है और हमारी कांग्रेस पार्टी को कमज़ोर करने की साजिश इस देश में चल रही है। उसको हम लोग मुँह तोड़ जवाब देंगे।
बहरहाल जैसे जैसे चुनावी साल करीब आ रहा है, वैसे वैसे कांग्रेस भाजपा के बीच जुबानी जंग तेज होती दिखाई दे रही है और आरोप प्रत्यारोप भी खुलकर लगाए जा रहे हैं। जहां कल भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह ने नेशनल हेराल्ड मामले को लेकर कांग्रेस पर पलटवार किया था, तो वहीं आज अनुसूचित जाति विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष और कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त विधायक भुवनेश्वर बघेल ने भाजपा पर पलटवार किया है।